हाय फ्रेंड्स, मैं Ritu Nagpal. देखिए आपके लिए जो है एक इस तरीके का कुशन कवर लेकर आई हूँ। आप ये देखेंगे, देखिए इस तरीके का कुशन कवर है। इसे आप किसी भी जगह पे अपने कार के लिए, अपने बेडरूम के लिए या अपने जो सोफ़ाज़ होते हैं उनके लिए यूज़ कर सकते हैं। बहुत आसानी से बनता है। ये loopy yarn है और जो ऑलरेडी मैं पहले भी आपको दिखा चुकी हूँ इसके कुछ प्रोजेक्ट्स। इस तरीके की यार्न आती है ये ऐसी। तो इस यार्न से मैंने बताया है आपको कि किस तरीके का आप ये यूज़ कर सकते हैं। अब यहाँ बता दूँ आपको कि इसमें जो है हार्डली डेढ़ बॉल, वन एंड हाफ बॉल लगी है इसमें बनाने में। तो चलिए आगे स्टेप बाय स्टेप आपको दिखाया कि किस तरीके से आप ऐसे जो है बना सकते हैं। तो चलिए देखते हैं कैसे बनाएंगे इसे हम। चलिए देखिए, एक loopy yarn से जो है मैं कुशन कवर बनाने जा रही हूँ। आप देखेंगे इस तरीके का loopy yarn आता है, ऐसे लूप वाला यार्न आता है। तो इसका जो है कुशन कवर बनाने जा रही हूँ। किस तरीके से बनाऊंगी ये मैं आपको यहाँ पे बताने जा रही हूँ। अब यहाँ पे देखेंगे आपके पास इस तरीके का कोई भी कुशन होगा अपना जिसे आपने यूज़ करना है, उसे आपने लेना है और इस तरीके से जो ये लूप यार्न आती है बेसिकली, ये देखेंगे आप, ये आपने लेना है और इसे आपने देखना है कि ये कितने लूप्स यहाँ से लेकर यहाँ तक ऐसे आएंगे। चाहे तो ऐसे ले लीजिए, ऐसे लीजिए, क्योंकि स्क्वायर में होता है ये। अब आपने यहाँ से लेना है, ये जो पॉइंट है देख रहे हैं आप, ये पॉइंट मैं यहाँ पे रखूँगी और दूसरा पॉइंट मैं यहाँ पे रखूँगी, उससे एक फंदा आगे लूँगी क्योंकि हमने सिलना भी है। तो आप ये देखेंगे एक फंदा मैंने आगे ले लिया। अब देखिए इस, इसे किस तरीके से करेंगे। ये आपके वैसे मैं ऑलरेडी बता चुकी हूँ और भी इसके जो है प्रोजेक्ट्स आपको, बट यहाँ पे मैं ये कुशन किस तरीके से कवर आप बना सकते हैं वो मैं बता रही हूँ। अब देखेंगे यहाँ पे इस तरीके से लिया आपने, ये मेरा पॉइंट है जहाँ पे हमने, जहाँ से हमने जो है बनाना शुरू करना है। अब करना क्या है देखेंगे, एक, ये तो वैसे आप अपने हिसाब से नापेंगे उसमें, फिर भी मैं यहाँ बता देती हूँ। एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ, नौ, दस, ग्यारह, बारह, तेरह, चौदह, पंद्रह, सोलह, सत्रह, अठारह, उन्नीस, बीस लूप्स है ये जो मैं इस तरीके से रख रही हूँ। अब करना कैसे है, बीस लूप्स है, करना किस तरीके से आपने, ये है, ये ऐसे लाएंगे, ये ऐसे हो गया और इसको इसमें से ऐसे निकालना है। फिर ये जो दूसरा है इसको इस दूसरे में से आपने ऐसे निकालना है इस तरीके से। ये तीसरा है, देख रहे हैं आप, ये देखें, इसको इसमें से ऐसे निकालना है, नीचे से निकालिएगा इस तरीके से। फिर ये चौथा लूप है, इसे चौथे लूप में ही डालना है ऐसे। फिर ये पांचवा, पांचवे ही में डालेंगे इस तरीके से नीचे से, देख रहे हैं आप, ये देखिए ये जो लूप है इसे आपने इसमें से ये लूप में से ऐसे डाल के ऐसे निकालना है। ये देखिए, ये देख रहे हैं, इस तरीके से ऐसे निकालना है। एक एक करके अब आपने सारे लूप इसमें से ऐसे निकालने हैं। देखेंगे इसमें आपको सलाइयों की ज़रूरत नहीं होती है, ये आपके हाथ से भी बन जाते हैं। और आराम से बैठे बैठे टीवी देखते हुए, कोई भी आप गप्पे लड़ाते हुए इस तरीके से आप ये जो है काम कर सकते हैं और बहुत जल्दी बन जाता है। ये देखेंगे, ये मैंने सारे डाल दिए, देख रहे हैं आप इस तरीके से एक एक करके। और इवन मैं ये कहूँगी आपको कि जो बच्चे घर में होते हैं उनको छुट्टियाँ होती हैं गर्मियों की, स्कूल्स की, तो आप थोड़ा बहुत उनसे ऐसी चीज़ें भी करवाएंगे तो वो भी खुश होएंगे और कोई नई चीज़ सीखेंगे। तो देखिए ऐसे आपने डाला, मैं आपको ये दिखा रही हूँ कि अगला लाइन हम कैसे करेंगे, क्योंकि फिर ये दो लाइंस आपने इसी तरीके से जो है दोहराते हुए जानी है। ये देखेंगे आप, ये डाला, ये डाला, अब ये लास्ट लूप है, देख रहे हैं आप, लास्ट में से आपने पहले तो इसको डाला ऐसे, ये डाला। तो अभी मैं पहले आपको दिखा देती हूँ। ये देखिए, ये है आपका, इसे आपने हर एक लूप को थोड़ा सा ऐसे खींचना है ऊपर की तरफ। ये देखिए, ये मेरा लास्ट लूप है अभी, ये देखेंगे, ये आपने हर एक को ऐसे ऊपर की तरफ खींचना है। ये देखिए, तो ये क्या होगा, ये आपका अच्छे से इसके साथ बंद हो जाएगा। देखिए, ये देखिए आगे आपका। अब ये जो लास्ट लूप हमने इस तरीके से डाला, अब इसी लास्ट लूप में से ये निकाला है हमने, इसी लास्ट में से आप ये वाला लूप ऐसे निकालेंगे। ये देखिए, देख रहे हैं आप। फिर अगेन ऐसे ऐसे करेंगे और यहाँ से फिर से वही हर लूप में से इस तरीके से नीचे से ऐसे करके डालेंगे। ये देखिए, ये देखिए, ये है, ये है। अब इस तरीके से आपने जितना भी बड़ा बनाना है उतना बड़ा आप इसे बना सकते हो, चाहे तो इसे और कुछ भी बना सकते हैं, बट मैं बेसिकली कुशन कवर बना रही हूँ तो मैं कुशन कवर ही आपको दिखाऊंगी इसमें कि किस तरीके से कुशन का कवर हम बना सकते हैं। बहुत खूबसूरत सा लगता है ये। ये देखिए, इसे आपने जस्ट ऐसे ऐसे डालने के बाद ऐसे खींचना है। देख रहे हैं आप, ये बनना शुरू हो गया। अब सारे लूप फिर से यहाँ तक आएंगे, यहाँ भी उसी तरीके से आपने ऊपर को करना है उसे। देखिए एक बार और आपको लास्ट का दिखा देती हूँ, क्योंकि लास्ट का समझना बहुत ज़रूरी है कि आपको उसे ऊपर कैसे करना है। ये देखिए आगे फिर से लास्ट पे अब ये लास्ट वाला आपका जो है लूप बचा हुआ है, देख रहे हैं आप। अब ये लास्ट वाले में ध्यान से दोबारा देखिएगा क्योंकि यही आपने फिर दोहराते हुए जाना है। ये जो लूप है ये इसे इसमें से डालेंगे पहले, ये ठीक है, ये डाला। अब अगेन जब आपने वापस करना है तो इसी लूप में से फिर से एक और लूप आपने डालना है, इसे छोड़िएगा मत। इसी लूप में से एक और लूप डालेंगे एंड then इसको आप कंटिन्यू करते हुए लास्ट तक जाएंगे। ये देखिए, अगर लूप नहीं डालेंगे तो ये छोटा हो जाएगा, तो ये आपका टेढ़ा मेढ़ा बन जाएगा। तो देखिए इस तरीके से अब आपने ऐसे करते हुए इसे फ़िलहाल जाना है। अब आपका जो कुशन कवर होगा वो दोनों तरफ से बराबर होता है, तो I think so कि बारह बारह इंच होता है, बट जितना कब किसी का छोटा होता है किसी का बड़ा होता है, आपने अपने कुशन कवर से इसे नापते हुए जाना है। फ़िलहाल हम इसे ऐसे ही बनाते हुए जाएंगे। अब आप देखिए मैंने इतना लंबा बना लिया है ऐसे देखते हुए, जैसे आपको बताया एग्जैक्टली सेम वैसे ही करती गई हूँ। अब हमने जो है इसे जस्ट नापना है। आपने क्या करना है, अपने कुशन को इस तरीके से रख के ऐसे नापेंगे कि कितना आ गया है। देख रहे हैं आप, ये देखिए इस तरीके से ये आ गया है, ये देखिएगा ऐसे। अब यहाँ हमें बंद करना है, तो आप बंद कैसे करेंगे वो मैं आपको यहाँ पे बता देती हूँ। अब देखिएगा बंद किस तरीके से करेंगे। जब आपने कर लिया, ये फ़िलहाल हम ऐसे ही रख रहे हैं, यहाँ से बंद करेंगे। अब देखेंगे बंद कैसे करेंगे। देखिए ये है, इसमें से इसे निकाला ऐसे, फिर ये जो लूप है इसमें से इसे निकाला ऐसे, ये देखिए, फिर ये लूप है ऐसे डाला, निकाला और ऐसे, देख रहे हैं आप, ये देखिए बंद होना शुरू हो गया। ये देखिए ये ऐसे, फिर ऐसे, इस तरीके से आपने सारे फंदे ऐसे ही बंद करने हैं। ये देखिएगा, ये देखिए इस तरीके से बंद हो रहे हैं ये। अब लास्ट में आपको दिखाती हूँ कि आप फिर किस तरीके से इसे कैसे करेंगे। ये देखिए अब आप ये देखिए लास्ट में आ गए हम इस तरीके से, ये पूरा आपका ऐसे बंद हो गया। अब करना क्या है, क्योंकि यहाँ पे भी आपको आपस में भी बंद करना है, साइड भी बंद करना है, किस तरीके से करना है देखेंगे। अब ये जो पोर्शन है आपका, इसमें आप थोड़ा सा कट मारेंगे यहाँ पे तो ये खुल जाएगा, देख रहे हैं आप, ये देखिए ये ये छोटा सा यहाँ पे मैं कट करूँगी, जो सेंटर में इसके है ये खुल जाएगा। तो आपने इसे पहले ऐसे ही खोलना है और फिर हम इसे आपस में यहाँ पे बंद कर देंगे। तो इसे ऐसे नापिएगा, इस तरीके से उतना ही खोलेंगे जितना आपको लगेगा खोलना ज़रूरी है। ये देखिए ये देखिएगा, ये खुल गया। अब यहाँ पे आप इसे काटिएगा। अब बंद कैसे करेंगे, ये वाला एक लूप बचा है, देख रहे हैं आप, इस लूप में से इसे निकालिएगा इस तरीके से। अब ये ऊपर का पोर्शन रखेंगे हम ताकि हम इसे आपस में जो है ऐसे डाल के बंद कर पाए और उसे खोलने में हमें दिक्कत ना हो। तो ये मैं आपको अभी दिखा देती हूँ किस तरीके से करेंगे। अब आती है बारी कि आप इन्हें किस तरीके से आपस में जोड़ेंगे, ये इन्हें कैसे जोड़ेंगे इस तरीके से। अब वही बात है, आप इसे लीजिएगा, जिस तरीके से मैंने उसके लिए कट किया आपने यहाँ के लिए भी कट करना है, इसे इतना नापेंगे और उसी तरीके से एग्जैक्टली सेम मैं सेंटर में से जो है ऐसे कट करके इसे खोलती भी जाऊंगी। ये देखेंगे आप, ये देखिए ये है, इसे आपने यहाँ से देखना है, ये ये खुलेगा, देख रहे हैं आप, ये खुल गया। इसी तरीके से ये है सेंटर, सेंटर में बेसिकली ये धागे से इन्होंने सिलाई की होती है, तो आप पहले का काट लेना। अब देखिए साइड्स हम किस तरीके से जोड़ेंगे। ये मेरा साइड है, यहाँ से डाला धागा, ध्यान से देखिएगा, ये फिर ये डाला आपने धागा इस तरीके से, ये आपका एंड आया, एंड वहीं रखिएगा। फिर इसमें से डाला इस तरीके से, एंड यहाँ से दूसरा लूप लिया, ऐसे डाला। आप चाहे तो सुई से या धागे से भी सिल सकते हैं, बट मैं इसी तरीके से सिलूँगी क्योंकि ये दिखेगा नहीं, उसी का सेम कलर हो जाएगा। ये देखेंगे आप, एक एक लूप आपने ऐसे लेना है इस तरीके से और इसे ऐसे करते हुए जाना है। यहाँ से भी फिर ये दूसरा लूप देख रहे हैं आप, ये डाला और इसमें से आपने ऐसे निकाला, और ये वाला लूप यहाँ से डाला, ऐसे निकाला। देखिएगा लास्ट में आ गए हम इस तरीके से। ये लास्ट है इसका जो लूप है, ये इसमें डाल के अब आपने क्या करना है, अंदर की तरफ मोड़ के इसे हम गांठ लगा देंगे। ये अंदर की तरफ मोड़ेंगे हम इसे ऐसे, और ये पलट के यहाँ पे आप इसे इसी के साथ गांठ लगा लीजिएगा। एक्चुअल में दिखता नहीं है ज़्यादा, तो इसीलिए इसमें प्रॉब्लम नहीं आती है आपको करने में। ये देखिए, ये डाला ऐसे और ये गांठ। तो अब देखिए यहाँ पे देखेंगे आप, ये देखिए बंद हो गया आपका, पता भी नहीं चलता है कि इस तरीके से आपने इसे बंद किया है। ये देखेंगे, ये आप खींच के यहाँ पे भी थोड़ा सा अच्छे से गांठ लगा के बंद कर सकते हैं। तो देखिए ऐसे बंद हो गया। अब दूसरी तरफ भी ऐसे ही सिलेंगे और फ्रंट फिर कैसे बंद करेंगे वो मैं बताऊंगी आपको, क्योंकि ये मैंने ये पोर्शन जो है इसीलिए छोड़ा है कि फ्रंट में हम बाद में खोलना होता है तो उसे किस तरीके से करेंगे वो मैं आपको बताती हूँ। पहले हम दूसरा साइड भी इसी तरीके से जो है सिलेंगे। बंद हो सकता है, कर सकते हैं, और अगर आप चाहे तो सुई से भी इसे बंद कर सकते हैं। अब मैं आपको ये डाल के दिखा देती हूँ। देखिए ये डल गया, ये देखिए। अब रही बात इसे बंद कैसे करेंगे, ये मैंने इसीलिए छोड़ा यहाँ पे कि आप इसे ऐसे बंद करेंगे और खोलने के टाइम पे आराम से इसे खोल सकते हैं जब आपको खोलने का वो होता है। तो वैसे ही एग्जैक्टली सेम देख रहे हैं आप, देखिए यहाँ से लूँगी ऐसे एक लूप, थोड़ा गैप पे लीजिएगा यहाँ पे तो, क्योंकि ये ऊपर का पोर्शन है तो थोड़ा गैप पे लेंगे। ये देखेंगे ऐसे, ये ऐसे, ये यहाँ से, फिर ये लेंगे, चाहे तो पास पास भी ले सकते हैं आप, फिर ये लेंगे। ये देखिए ये मैं सिर्फ इसीलिए थोड़ा ऐसा रख रही हूँ ताकि इसे खोलने में जब हमने धोना होगा, करना होगा, प्रॉब्लम ना हो। तो देखिए ये देखिएगा आप, इस तरीके से आपने बंद कर लिया। आप चाहे तो थोड़ा टाइटली भी बंद कर सकते हैं, या फिर आप चाहे तो यहाँ पे बहुत अच्छी सी जो सेफ्टी पिन्स आती हैं वो भी आप इसमें लगा सकते हैं और उससे भी बंद कर सकते हैं, या इसी को बहुत बड़े-बड़े बटन्स लगाकर इन्हीं लूप्स के साथ बंद कर सकते हैं। वो भी एक आइडिया है आप किस तरीके से इसे बंद कर सकते हैं। तो देखेंगे ऐसे आ गया आपका। तो ये आप अंदर की तरफ डालेंगे ताकि कल को आपने जब इसे खोलना होगा धोने के लिए तो आप इसको खोल सकते हैं आसानी से। यहाँ मैं इसे बंद नहीं कर रही हूँ, आप देखेंगे गांठ नहीं लगा रही हूँ, ये डाल दिया मैंने, देख रहे हैं आप, ये देखिए ये बन गया आपका। बहुत प्यारा सा, इतना इतना सॉफ्ट है ये, बहुत मुलायम है। इस तरीके से आप अपने कुशन कवर्स जो है अपने उसके लिए बना सकते हैं। तो, तो चलिए फिर बनाइए और शेयर ज़रूर कीजिएगा सबके साथ। Thank you.